महरास्ट में जारी बड़े सियासी घमसान के बाद देवेंद्र फर्नवीस भारतिये जनता पार्टी के शीर्ष नेत्रित्व से नाराज हैं ये दावे कई बार किये गए फर्नवीस को लेकर बार बार ये कहा गया कि देवेंद्र को जिस तरह से मुख्य मंतरी के जगा डिप्टी सीम बनाया गया है हाई कमान का ये फैसला उन्हें नामंसूर है देवेंद्र फर्नवीस ने पार्टी का फैसला चुपचा भले ही मान लिया हो लेकिन उनकी नाराजकी कई मौकों पर सामने भी आई और इसे लेकर अब बड़ी जानकारी सामने आई है वो ये है कि देवेंद्र फर्नवीस मातोश्री में जाने की तयारी कर रही है फर्नवीस के ठाकरे परिवार के साथ सुलजे हुए रिष्टे हर कोई जानता है देवेंद्र फर्नवीस और ठाकरे परिवार की नजदीकियों से हर कोई वाकिफ है उसे लेकर ही ये जानकारी सामने आई है कि देवेंद्र फर्नवीस उद्दव और रश्मी ठाकरे से मुलाकात करने के लिए मातोश्री किसी भी वक्त पहुँच सकते हैं मातोश्री जाकर वहां बादशीत उद्दफ ठाकरे और रश्मी ठाकरे से कर सकते हैं फर्नवीस और उद्दफ ठाकरे की मुलाकात को लेकर जैसे ही राजनीति गलियारों में खबरे उठने लगी ठीक उसी वक्त के बाद से कई तरह के सवाल भारतिये जनता पाटी पर उठ रहे हैं और शिंदे फर्नवीस के सरकार का भविश्यक कितना उजवल होगा ये सवाल भी उठ रहा है खेर इस मुलाकात के सियासी माइने किस तरह से महरास्ट में राजनीतिक बदलाव लेकर आते हैं देखना होगा नेक्स्ट नाइन न्यूस्रूम के रिपॉर्ट